अस्सलाम क्लास। नेक्स्ट आज आपके पास एग्जांपल नंबर टू है। हमने एग्जांपल नंबर टू से एग्जांपल नंबर फाइव तक काम करना है। एग्जांपल नंबर टू में देखें आपको क्या कहा है। इफ़ ए आपके पास कोई भी Vector दे दिया गया है आपको two x plus y iota plus three y minus x j, आपने इवेल्युएट करना है Line Integral वेयर सी आपके पास जो है वो कर्व है in the x y plane consisting of line segment C one from zero zero to two zero and then the line segment C two from two zero to three two. अब ये एक ऐसा आपको Line Integral वाला क्वेश्चन दे दिया गया है जिसमें आपको दो पाथ बताई गई हैं। आप सबसे पहले इन दोनों पाथ को प्लॉट करोगे, पहले इसके रिस्पेक्ट से Line Integral निकालोगे, फिर इसके रिस्पेक्ट से Line Integral निकालोगे, फिर दोनों को ऐड करोगे। सबसे पहली बात तो ये देखिए आपके पास जे तक काम जा रहा है, इसका मतलब जो आपने डी आर की वैल्यू यहाँ पे लेनी है वो भी आप जे तक लेके जाओगे। आपने a Vector as it is लिखा, जो डी आर की वैल्यू थी आपने कहा वो जे तक जाएगी, d x i plus d y j. आपने डॉट प्रोडक्ट लेनी होती है, फर्स्ट टर्म फर्स्ट टर्म से मल्टीप्लाई हो जाएगी plus second term second term से मल्टीप्लाई हो जाएगी। अब आपने बताया कि यहाँ पे जो आपने कैलकुलेट करना है Line Integral वो बेसिकली दो कर्व्स में डिवाइड हो रहा है, एक सी वन में एक सी टू में, और उसको अलग अलग कैलकुलेट करके आपको ऐड करना पड़ेगा। आप सबसे पहले अब सी वन कर्व को कैलकुलेट करें। अब कैलकुलेट करने से पहले इसको थोड़ा ड्रॉ करते हैं। देखें ज़ीरो ज़ीरो से टू ज़ीरो है, इसका मतलब ये ज़ीरो ज़ीरो पॉइंट है, ये कहीं टू ज़ीरो बड़ा होना है जहाँ पे एक्स एक्सिस टू है, वाई एक्सिस ज़ीरो है। इसका मतलब पहला कर्व हमारे पास ये है जब हमने ज़ीरो ज़ीरो से टू ज़ीरो पे जाना है। सेकंड सेगमेंट कब है जब हमने टू ज़ीरो से थ्री टू पे जाना है। अब थ्री यहाँ कहीं बड़ा होना है, ये वन यहाँ होना है, टू यहाँ, थ्री और टू को कंबाइन करो तो ये पॉइंट बनता है, यानी कि दूसरा सेगमेंट ये है, आपने टू ज़ीरो से लेके थ्री टू तक जाना है। अब देखें इन केसेस में आपको इक्वेशन गिवन नहीं है, आपको इक्वेशन भी खुद बनानी पड़नी है। जब कभी बच्चों ऐसा केस आ जाए कि दो पॉइंट्स दिए जाएं, आप हमेशा देखते हो कि कौन सी चीज़ दोनों में फ़िक्स है। जो चीज़ दोनों में फ़िक्स होती है वो उसकी इक्वेशन बन जाती है। जैसे कि अगर आप गौर करो, ये जो ज़ीरो ज़ीरो से टू ज़ीरो, यहाँ पे आपका वाई यहाँ पे भी ज़ीरो, यहाँ पे भी ज़ीरो, यानी वाई दोनों में फ़िक्स है। इसका मतलब ये यहाँ से हमने जो इसकी सब्सटीट्यूशन बनानी है वो हम इसकी सब्सटीट्यूशन बनाएंगे कि y इक्वल्स टू ज़ीरो है। जो चीज़ जब भी फिक्स हुआ करेगी उसकी सब्सटीट्यूशन बनाया करनी है। वाई ज़ीरो है तो यहाँ से अगर मैं डी वाई की वैल्यू लूँ वो भी ज़ीरो आ जाएगी। अब ये दोनों सब्सटीट्यूशन आप इस वाली इक्वेशन के अंदर पुट करो। जब आप इसके अंदर पुट करोगे डी वाई तो पूरा ज़ीरो था, पूरी टर्म ज़ीरो हो गई, वाई ज़ीरो हो गया तो पूरी की पूरी term two x d x में चेंज हो गई आपके पास। अब सारे का सारा काम एक्स में चेंज हो गया तो लिमिट्स किसकी यूज़ होंगी आपके पास, एक्स की। जिसमें आपका काम चेंज हो जाए उसकी लिमिट्स यूज़ करते हो आप, इसकी लिमिट यूज़ करोगे, इसको इंटीग्रेट करोगे, इंटीग्रेट करने के बाद एट the end आपका आंसर आ जाएगा फोर। अब नेक्स्ट आप देखें अब सेकंड कर्व आपने कैसे बनाना है इसका।